आज हमारा बॉयलर का पाँच दिन का सुबह चल रहा है, वीडियो बना रहा हूँ। अभी टाइम हो रहा है साढ़े आठ बज रहे हैं और इस वीडियो पे मैं ये बताऊंगा कि किस तरह से brooding का जो मैनेजमेंट होता है किया जाता है, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स मुझे ऐसा देखने के लिए मिलता है कि टेम्परेचर बनाने में बहुत इन्वेस्ट कर दिया, बहुत खर्चा कर दिया, फिर भी उसका जो mortality है वो हो रहा है और बहुत ही हाई हो रहा है। मतलब विंटर सीजन में brooding mortality थोड़ा बहुत तो होता ही है, लेकिन बहुत हाई होगा तो आपका नुकसान होने वाला है। तो किस तरह से आपको मैनेजमेंट करना चाहिए? तो दोस्त ये जो वीडियो है इसमें सिर्फ मैं मैनेजमेंट की बात बताऊंगा। और दोस्त बहुत सारे फार्मर्स ऐसा गलती कर देता है कि टेम्परेचर मेंटेन करने के चक्कर में चीक्स में जो स्पेस एक्चुअल में रिक्वायरमेंट है वो नहीं देता, थोड़ा सा कम ही दे के वो रख देता है, जाके उस brooding के जो एरिया है उसमें सही से टेम्परेचर मेंटेन कर पाए। लेकिन ये बहुत ही गलत तरीका है। आप स्पेस को इंक्रीज़ कीजिए, लेकिन उसके साथ साथ टेम्परेचर भी आपको मेंटेन करना चाहिए। स्पेस को क्यों इंक्रीज़ करना चाहिए ये भी मैं एक बार बता दूं आपको। तो दोस्त आप देखेंगे जहाँ पे चिक्स ज़्यादा करके चिपक के बैठा है वहाँ पे थोड़ा सा हटा लीजिएगा। ये थोड़ा बहुत चिक्स जो है उसका शरीर का जो पंख है वो भीग जाता है और ये वो भीग जाने के कारण से उसका शरीर का जो टेम्परेचर है बहुत ही डाउन हो जाता है और तुरंत उससे भी ज़्यादा इकट्ठा होने लगता है, उससे भी ज़्यादा ऊपर चढ़ जाता है। इसका चलते जो दब के mortality हो जाता है बहुत हो जाता है और रात के टाइम पे आपको डेफिनेटली डिस्टर्ब करके चलना है। तो इस तरह से स्पेस को इंक्रीज़ करने से आपका जो brooding का mortality है वो थोड़ा बहुत आप रोक पाएंगे। जैसे स्पेस इंक्रीज़ कर दीजिएगा तो चीक्स थोड़ा बहुत फैल के बैठेगा, इधर उधर बैठेगा। आपको ये नहीं सोचना है कि स्पेस बढ़ा देने से चीक्स उससे भी ज़्यादा ठंड उसको मिलेगा तो उससे भी ज़्यादा चिपक के बैठेगा, ऐसा कुछ नहीं। स्पेस को बढ़ा दीजिएगा तो डेफिनेटली वो जो चीक्स है वो फैल के बैठेगा। और यहाँ पे भी आप देख पा रहे हैं कि चीक्स ज़्यादा से ज़्यादा फैल के बैठा है। और आपको एक बार दिखा दूँ कि यहाँ पे अभी जो टेम्परेचर मतलब कुछ नहीं है, फिर भी सोच में है कि यहाँ पे टेम्परेचर होता है। और आप देख पा रहे हैं कि ब्रूडर अभी नहीं चल रहे और ब्रूडर को मैंने सुबह में ही, एकदम सुबह में ही बंद कर दिया था, क्योंकि गैस का कंजम्पशन भी हम लोगों को मेंटेन करके रखना है। ऐसा नहीं कि चीक्स को ज़्यादा से ज़्यादा हीट देने के चक्कर में बहुत इन्वेस्ट, बहुत खर्चा कर दिए, ऐसा नहीं। आपको सभी चीज़ों में थोड़ा सा ध्यान रख के खर्चा करना होगा brooding पे। तो दोस्त आशा करता हूँ ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगे। वीडियो अच्छा लगने पर प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जाके हर poultry farmer को मेरा सूचना मिल सके, उसका लाभ हो सके। और अगर मेरे इस चैनल पे कोई नया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जाके हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। जय हिंद।